नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Bihar में कोरोना के 26 नए मामले मिले, एक्टिव केस 116। Bihar में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। Bihar में आज कोरोना के 26 नए मामले सामने आए हैं। वहीं एक्टिव मरीजों की संख्या 116 हो गई है। सबसे ज्यादा मरीज पटना में मिले हैं। पटना में कुल 11 कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं मुंगेर में 10, गया में 2, कटिहार में 1 और वैशाली में एक नए केस मिले हैं। वहीं दूसरे राज्य से आए एक व्यक्ति की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव मिली है। पटना में आज कुल 11 नए मामले सामने आए हैं, जिसमें 8 लोग ऐसे हैं जो कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज ले चुके हैं। वहीं 9 लोग ऐसे हैं जिनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री ही नहीं है। जो नए केसेस सामने आए हैं उसमें सिविल सर्जन कार्यालय का एक कर्मी और 5 साल का 3 मासूम भी शामिल है। नए मामले आने के बाद कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को लेकर अलर्ट किया गया है। संक्रमितों के संपर्क में आने वाले लोगों की जांच कराई जा रही है और ऐसे लोगों की तलाश की जा रही है जो कॉन्टैक्ट में आए हैं। पटना में आंखों के इलाज के लिए देश के प्रतिष्ठित शार्प साइट आई अस्पताल के पहले केंद्र का शुभारंभ। उद्योग मंत्री शाहनवाज बोले, Bihar के प्रति निवेशकों का बदला है नजरिया। Bihar के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने सोमवार को पटना के आंखों के इलाज के लिए देश के प्रतिष्ठित शार्प साइट आई अस्पताल का राज्य में पहले केंद्र का शुभारंभ किया। इस मौके पर पूर्व केंद्रीय मंत्री और पाटलिपुत्र के सांसद रामकृपाल यादव के साथ दिल्ली और Bihar के आंखों के कई प्रतिष्ठित चिकित्सक मौजूद रहे। पटना के आसियाना मोड़, आसियाना दीघा रोड पर खुले शार्प साइट आई अस्पताल के शुभारंभ के बाद Bihar के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने कहा है कि Bihar के प्रति निवेशकों का नजरिया बदला है। Bihar में खुल रहा हर नया उद्यम ये साबित करता है कि Bihar में उद्योग के लिए अच्छा माहौल बना है। उन्होंने कहा है कि Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के नेतृत्व में Bihar में मूलचूल परिवर्तन हुआ है और अब यहाँ तेजी से उद्योग लग रहे हैं। पटना के आसियाना दीघा रोड इलाके में शार्प साइट आई अस्पताल के शुभारंभ के बाद उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन और पूर्व केंद्रीय मंत्री व स्थानीय सांसद रामकृपाल यादव ने कई तलों पर बने अस्पताल परिसर का भ्रमण किया और आंखों के इलाज के लिए यहां उपलब्ध सभी सुविधाएं देखी। स्वास्थ्य सचिव ने इलेक्शन कमीशन को ओमिक्रॉन से संबंधित रिपोर्ट दी। कहा, चुनाव वाले राज्यों में नहीं है ज्यादा केस। देश में ओमिक्रॉन के मामले बढ़ रहे हैं। वहीं अगले साल 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं। इसको देखते हुए आज केंद्रीय चुनाव आयोग ने स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ अहम बैठक की। केंद्रीय चुनाव आयोग की स्वास्थ्य सचिव के साथ बैठक करीब 1 घंटे तक चली। चुनाव आयोग ने बैठक में स्वास्थ्य मंत्रालय से ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। बैठक के दौरान केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने केंद्रीय चुनाव आयोग को चुनावों में जाने वाले पाँच राज्यों में कोरोना और उसके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामलों की ताजा स्थिति और वैक्सीनेशन से जुड़ी कई जानकारियाँ चुनाव आयोग के साथ साझा की है। रिपोर्ट मिलने के बाद मुमकिन है कि जनवरी के पहले सप्ताह में एक बार फिर से केंद्रीय चुनाव आयोग स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों के साथ एक बैठक करे। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने चुनाव आयोग को कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से जुड़ी विस्तृत जानकारी दी। सूत्रों के मुताबिक स्वास्थ्य सचिव की तरफ से चुनाव आयोग को बताया गया है कि अभी देश में स्थिति काबू में है और वैश्विक स्तर पर मिली रिपोर्ट्स के मुताबिक ओमिक्रॉन घातक नहीं है, लेकिन ये वायरस तेजी से फैलता है। ऐसे में बचाव के साधन अपनाने और सतर्कता संबंधी कदम उठाने की जरूरत है। तेरह दिन से धरने पर बैठे पंचायत वार्ड सचिवों का फूटा गुस्सा, कर दिया बीजेपी ऑफिस का घेराव। Bihar में पटना के गर्दनी बाग में तेरह दिन से पंचायत वार्ड सचिव का धरना जारी है। अपनी मांगों को लेकर धरने पर बैठे वार्ड सचिवों ने आज भाजपा कार्यालय का घेराव किया है। भाजपा कार्यालय के बाहर हजारों की संख्या में वार्ड सचिव बैठे हुए सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे। Bihar के कई जिलों से वार्ड सचिव वहां पहुंचे। उनका कहना है कि यदि उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो वह और उग्र आंदोलन करेंगे। एक सदस्य ने बताया कि हम लोग इससे पहले 12 दिन से गर्दनी बाग में धरना स्थल पर बैठे थे। अभी तक सरकार की तरफ से हमारी कोई मांग नहीं सुनी गई है। Bihar में डबल इंजन की सरकार है, बीजेपी भी सरकार में है, इसीलिए आज हम लोग बीजेपी ऑफिस का घेराव कर रहे हैं ताकि यहां से ही कोई हमारी ओर ध्यान दे। सुबह से हम लोग यहां पर बैठे हैं, अभी तक कोई बात करने तक नहीं आया है। वार्ड सचिवों ने आरोप लगाया है कि सरकार ने उनके साथ बहुत बड़ा धोखा किया है। अचानक तेरह दिसंबर को एक तुगलकी फरमान निकालकर एक लाख चौदह हजार छह सौ इक्यानवे वार्ड सचिवों को पदमुक्त कर दिया गया है। इनकी मांग है कि सरकार सभी वार्ड सचिवों को अस्थायी करते हुए इन सभी के लिए एक सम्मानजनक वेतनमान का प्रावधान करे। संघ के सदस्यों का कहना है कि दो वर्ष बीतने के बाद उनका कार्यकाल पाँच साल किया गया है, लेकिन उन्हें आज तक वेतन नहीं दिया गया है। गया जंक्शन पर खड़ी ट्रेन की आइसोलेशन बोगी में लगी आग, मची अफरा तफरी। गया जंक्शन पर उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब पिलग्रिम प्लेटफॉर्म पर खड़ी ट्रेन की आइसोलेशन बोगी में अचानक आग लग गई। आग की लपेटें इतनी तेज थी कि पूरी स्लीपर बोगी जलकर खाक हो गई। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेड की टीम ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। फिलहाल आग लगी के कारणों का पता नहीं चल पाया है। दरअसल मामला बीते सोमवार की है। घटना की सूचना मिलते ही गया जंक्शन पर जीआरपी, आरपीएफ और रेलवे के कई अधिकारी पहुँच गए, जिसके बाद मामले की छानबीन शुरू की गई। गया जंक्शन के यार्ड में खड़े ट्रेन के डिब्बों में आइसोलेशन वार्ड बनाया गया था। यह ट्रेन 2020 से ही गया जंक्शन के पिलीग्राम प्लेटफॉर्म पर खड़ी थी, जिसमें अचानक आग लग गई और देखते ही देखते बोगी धू धू कर जलने लगी।
Bihar के 20 सरकारी अधिकारियों के पास से जब्त हुए 600 करोड़ संपत्ति देख उड़ गए थे एजेंसियों के अधिकारियों के होश। Bihar में घुसखोर और भ्रष्ट अफसरों के खिलाफ कार्रवाई लगातार जारी है। निगरानी विभाग, विशेष निगरानी यूनिट और आर्थिक अपराध इकाई द्वारा राज्य के भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ लगातार छापेमारी अभियान चलाई जा रही है। बताया जा रहा है कि Bihar में पिछले तीन महीने में लगभग बीस अफसरों के खिलाफ कार्रवाई की गई है और लगभग छह सौ करोड़ की काली कमाई जब्त की गई है। आपको बता दें कि इस जब्त राशि से अगर सरकार चाहे तो आम लोगों के कल्याण के लिए कई योजना शुरू कर सकती है। आपको बता दें कि लगभग 20 लोक सेवकों के खिलाफ कार्रवाई हुई है। उनमें कुलपति, मंत्री के आप्त सचिव, जेल अधीक्षक, डीटीओ, एसपी, एसडीपीओ, थाना प्रभारी, कार्यपालक अभियंता, सीओ समेत कई बड़े सरकारी अधिकारी शामिल हैं। छापेमारी के दौरान अधिकारियों और पदाधिकारियों के आलीशान घरों और संपत्तियों को देखकर आर्थिक अपराध इकाई और निगरानी विभाग के अधिकारी हैरान रह गए थे। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि राज्य सरकार के अधीन काम करने वाली एजेंसियों के द्वारा की गई कार्रवाई एक झलक मात्र है। अगर जांच इसी तरह से होती रही तो सैकड़ों की संख्या में और भ्रष्ट अधिकारियों की पोल खुल सकती है। बारहवीं पास के लिए Bihar पुलिस में निकली बम्पर वैकेंसी, जल्द करें आवेदन, तिरपन हजार तक मिलेगी सैलरी। Bihar पुलिस बेहतरीन मौका लेकर आया है। सरकारी नौकरी 2022 के लिए बारहवीं पास अभ्यर्थियों के पास सिपाही बनने का सुनहरा अवसर है। राज्य में उत्पाद एवं निबंधन विभाग के अधीन मद्य निषेध सिपाही के तीन सौ पैंसठ पदों के लिए बहाली निकाली गई है। राज्य में शराबबंदी की सख्ती के बीच मद्य निषेध सिपाही के पद पर बहाली के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। इसके लिए उन्नीस दिसंबर से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। कैंडिडेट आने वाले 18 जनवरी 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। मद्य निषेध सिपाही बनने के लिए लिखित परीक्षा में पास होना अनिवार्य होगा। वहीं इस एग्जाम में जो अभ्यर्थी चयन होंगे वे आगे शारीरिक दक्षता परीक्षा देंगे। Bihar को विशेष राज्य के दर्जे की मांग पर उपेंद्र कुशवाहा ने बीजेपी को दे दिया जवाब। Bihar में विशेष राज्य के दर्जे की मांग को लेकर भाजपा और जेडीयू के नेता आमने सामने आ जा रहे हैं। एक और जहां भाजपा के नेताओं का ये कहना है कि Bihar को पर्याप्त पैसा मिल रहा है, विशेष राज्य के दर्जे की जरूरत नहीं है, वहीं जेडीयू के नेता लगातार विशेष राज्य के दर्जे की मांग कर रहे हैं। जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा ने आज फिर इस पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। उपेंद्र कुशवाहा ने बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा है कि यह किसी एक पार्टी की मांग नहीं है, यह पूरे Bihar की मांग है। भाजपा के लोग भी इस सरकार का हिस्सा है। वो लोग कह रहे हैं कि Bihar को विशेष राज्य के दर्जे की जरूरत नहीं है, तो वो ही बताएं कि केंद्र से मिल रहा पैसा कहां जा रहा है। कुशवाहा ने कहा कि Bihar को अभी महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक जैसे राज्यों की श्रेणी में लाना है, इसीलिए इसे विशेष पैकेज की जरूरत होगी। Nitish Kumar अपने स्तर से विकास के काम कर रहे हैं, लेकिन अभी उतना काम नहीं हो पाया है जितना होना चाहिए।
केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने किया खेती के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी का डेमो प्रदर्शन, बोले कृषि के लिए ड्रोन का इस्तेमाल एक अच्छा मिसाल। बेगूसराय में शनिवार को वनद्वार कोठी में केंद्रीय मंत्री और बेगूसराय के सांसद गिरिराज सिंह ने ड्रोन टेक्नोलॉजी का खेती में इस्तेमाल कर एक डेमो प्रदर्शित किया है। इसके बाद उन्होंने प्रेस को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज तकनीक का जमाना है। देश के प्रधानमंत्री ने एक तरफ प्राकृतिक खेती पर जोर दिया है, वहीं दूसरी तरफ इनोवेशन पर भी जोर दिया है। कृषि में हम ड्रोन का इस्तेमाल फलदार पेड़ों में छिड़काव, नैनो फर्टिलाइजर या माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में कर सकते हैं। आज हमने मल्टीप्लेक्स कंपनी जो बेंगलुरु का है, उस मल्टीप्लेक्स कृषि में जो ड्रोन का उपयोग कर रहा था, उन्हें बेगूसराय में पहली बार बिहार की धरती पर उपयोग किया जा रहा है। इस मौके पर गिरिराज सिंह ने यह भी कहा कि मुझे खुशी है कि 60 से 70 दशक के इर्द गिर्द हरित क्रांति आया। बिहार में बेगूसराय कृषि के लिए ड्रोन का उपयोग करेगा, ये एक अच्छा मिसाल है। उन्होंने बताया कि हम जीविका दीदी जो सेल्फ हेल्प ग्रुप की बहनें हैं, उनके माध्यम से ड्रोन का प्रयोग कर उनके खेतों में और गाँव के खेतों में सेवा देने का काम किया जाएगा। इसके लिए रविवार को जीविका दीदियों को छोटे ड्रोन पर ट्रेनिंग दिलवाया जाएगा। गिरिराज सिंह ने कहा है कि आने वाले दिनों में ये रोजगार का अवसर देगा। बिना मास्क के महावीर मंदिर में एंट्री पर ब्रेक, श्रद्धालु से अपील, दर्शन पूजन के लिए ही आएं, बेवजह नहीं रुके। महावीर मंदिर पटना में अब बिना मास्क के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए मंदिर प्रशासन ने यह कदम उठाया है। महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि कोरोना के नए मामलों को देखते हुए मंदिर प्रशासन ने प्रवेश के लिए मास्क अनिवार्य कर दिया है। आचार्य किशोर कुणाल ने मंदिर आने वाले भक्तों से अपील किया है कि वे सामाजिक दूरी बनाकर मंदिर में दर्शन पूजन किया करें। इसके साथ ही सुबह 10 से 12 बजे तक मंदिर में भक्तों की संख्या ज्यादा रहती है, इसीलिए इस अवधि में भक्तों को मंदिर आने से परहेज करना चाहिए। मंदिर में एक बार ज्यादा भीड़ न हो, इसके लिए भक्तों को अलग-अलग समय पर अपनी सुविधा से आना चाहिए। इससे मंदिर में सामाजिक दूरी बनाए रखने में सहूलियत होगी। आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।